नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ iQOO Z five है आपके पास या फिर सेवन है तो उसमें आप wallpaper चेंज कैसे कर सकते हैं। तो फ़ोन में wallpaper दो तरीके से चेंज होता है। एक तो आपको यहाँ पे अलग से थीम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ये थीम अगर यहाँ पे अगर आपको फ्री wallpaper देखने को मिल जाता है तो अच्छी बात है। यहाँ पे आप wallpaper पे जाएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे वॉलपेपर्स मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको रुपीस का ऑप्शन देखने को मिलता है कॉर्नर पे, यानी कि फ्री वाले अवेलेबल नहीं है यहाँ पे। तो किस्मत हुई तो मिल जाएंगे। और यहाँ पे अगर आप wallpaper सर्च करते हैं तो फ्री wallpaper एक बार सर्च मार लेंगे, अगर होगा तो आ जाएगा। देख सकते हैं आ गया है, फ़ोन ने अपने आप को अपडेट कर लिया है। तो यहाँ से कोई एक आप क्लिक कर लेंगे और ओके कर देंगे, इस टाइप का ऑप्शन आएगा। तो आप देख सकते हैं प्रीव्यू का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे और अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको वो लॉक स्क्रीन पे सेट करना है, डेस्कटॉप पे मतलब होम स्क्रीन पे, या फिर दोनों पे, या फिर क्रॉप करना है wallpaper. तो यहाँ पे आप देख लेंगे। तो मैं इसको अप्लाई कर दूँगी लॉक स्क्रीन पे। लॉक स्क्रीन पे मैंने अप्लाई कर दिया है। अब होम स्क्रीन पे हम अपना फ़ोटो लगाएंगे गैलरी में से, तो एल्बम ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे आपकी जो फ़ोटो है आप यहाँ पे क्लिक कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे जो wallpaper आपको सेट करना है वो आप सेट कर लेंगे। इसके बाद फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद थ्री डॉट पे जाएंगे और यहाँ पे आपको इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सेट एज wallpaper पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इस टाइप से अगर ऑप्शन आता है तो इस टाइप से कर सकते हैं आप। तो जितना आपको फ़ोटो सेट करना है उतना आप सेट कर लेंगे इस टाइप से। और इसके बाद यहाँ पे आपको अगर लॉक स्क्रीन पे करना है तो लॉक स्क्रीन पे, होम स्क्रीन पे करना है तो होम स्क्रीन पे रहने देंगे, दोनों पे करना है तो बोथ पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे चेक मार्क पे क्लिक कर लेंगे। ये हो चुका है। तो देख सकते हैं ये होम स्क्रीन है और ये आपका लॉक स्क्रीन है। तो यहाँ पे इस टाइप से आप wallpaper चेंज कर सकते हैं। और आप सोच रहे होंगे लॉक स्क्रीन पे क्यों नहीं हुआ सेट, तो लॉक स्क्रीन पे अभी ना मैगजीन लगा हुआ है जिसमें आपको ऑटो चेंज wallpaper देखने को मिल जाएंगे अलग अलग हर बारी, ठीक है। तो ये जब लॉक स्क्रीन में मैं ऑटो चेंज wallpaper बंद कर दूंगी तब यहाँ पे आपने जो सेट कर रखा होगा लॉक स्क्रीन पे wallpaper वो शो होगा। तो इस टाइप से आप सेटिंग कर लीजिएगा। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।